दोस्तों, छोटी थ्रिलर कहानियों की सीरीज में आज आप सुनेंगे डोरोथी एल सायर्स की कहानी साइमन ग्रांट कहाँ गायब हो गया। नवंबर की एक बरसाती रात को साइमन ग्रांट साहब गायब हो गए। इस तरह गायब हो गए जैसे हवा में घुल गए हों। वो कंसोलिडेटेड नाइट्रोफॉस्फेट्स और भगवान जाने किन किन कंपनियों के चेयरमैन, मालिक और मैनेजिंग डायरेक्टर हुआ करते थे। उनका इतने रहस्यपूर्ण तरीके से गायब हो जाना उनके मित्रों और रिश्तेदारों के लिए नेचुरली दुख और चिंता का कारण था। उनके ऐसे गायब हो जाने से कुछ दिनों तक स्टॉक एक्सचेंज में भी चर्चा गर्म रही, लेकिन अगले चंद दिनों में जब उनकी नाइट्रोफॉस्फेट्स और दूसरी कई कंपनियां भी उन्हीं की तरह गायब हो गईं और उनकी कंपनियों की मिल्कियत भी उनकी नहीं दूसरों की हो गई, तो बाजार में हड़कंप मच गया। और आखिर हड़कंप मचता भी क्यों ना, इसमें दूसरे लोगों की पूंजी जो लगी हुई थी। इससे मिस्टर मोंटैग एग की शांति भी भंग हो गई। इसलिए नहीं कि ग्रांट से मिस्टर एग की कोई दोस्ती थी या ग्रांट की कंपनियों में एग ने पूंजी निवेश कर रखा था, बल्कि इसलिए कि जिस कंपनी में वो नौकरी करते थे वो एक मुसीबत में फंस गई थी। मिस्टर मोंटैग लंदन की पिकाडिली स्ट्रीट स्थित मैसर्स प्लमेट एंड रोज के प्रतिनिधि थे। उनकी कंपनी वित्त मंत्री के बजट प्रस्तावों में कटौती करने के एक प्रस्ताव से प्रभावित हो रही थी। इन प्रस्तावों के लागू हो जाने से शराब और स्पिरिट का व्यवसाय बहुत बुरी तरह से प्रभावित होने वाला था। कंपनी के काम से एग बर्मिंघम पहुंचे ही थे कि उनको एक ज़रूरी संदेश मिला जिसमें उनको फौरन लंदन लौट आने का आदेश दिया गया था। ये आदेश उनकी कंपनी की ही तरफ से था। बर्मिंघम से लंदन के लिए रात को साढ़े नौ बजे एक ट्रेन चलती थी। इसी ट्रेन से उसी दिन साइमन ग्रांट ने भी अपनी आखिरी यात्रा की थी। एलएमएस रेलवे कंपनी की ये ट्रेन बर्मिंघम से चलती थी और सिर्फ कॉवेंट्री और रग्बी पर रुककर बारह बजकर दस मिनट पर यूस्टन स्टेशन पहुंच जाती थी। उस रात साइमन ग्रांट के सम्मान में कॉवेंट्री में एक डिनर आयोजित हुआ था। डिनर के बाद उन्होंने एक भाषण भी दिया था और उसके बाद उन्होंने जल्दबाजी में कॉवेंट्री स्टेशन पर बर्मिंघम एक्सप्रेस ट्रेन पकड़ी थी। रग्बी में एक दूसरे रईस व्यक्ति लॉर्ड बडलथ्रॉप के साथ उनको रहना था और उन्हीं के साथ रात गुजारनी थी। कॉवेंट्री स्टेशन पर नौ बजकर सत्तावन मिनट पर कॉवेंट्री के दो सम्मानित व्यक्तियों ने साइमन ग्रांट को फर्स्ट क्लास के डिब्बे में बिठा दिया था। वो उनसे तब तक बातें करते रहे थे जब तक ट्रेन चल नहीं दी थी। इसका मतलब ये हुआ कि साइमन ग्रांट कॉवेंट्री पर नहीं उतर सके थे या उनके साथ वहां कोई दुर्घटना नहीं हुई थी। साइमन ग्रांट के साथ डिब्बे में एक दूसरे सम्मानित व्यक्ति भी थे, sir Huckleberry Bowles. Sir Bowles ने बाद में पुलिस को बताया था कि उनकी और ग्रांट की अच्छी दोस्ती तो नहीं थी, लेकिन दोनों एक दूसरे को जानते थे। ग्रांट ने उनको बताया था कि वो अकेले ही यात्रा कर रहे हैं।
उसके बाद बोल्स ने उनसे कोई और बातचीत होने से इनकार किया। हाँ, उन्होंने ये भी बताया था कि साइमन ग्रांट ने यह भी कहा था कि क्योंकि उनका सेक्रेटरी उस दिन बीमार हो गया था, इसलिए उनको अकेले ही यात्रा करनी पड़ रही थी। कॉवेंट्री से रग्बी के बीच की करीब आधी दूरी तय करने के बाद साइमन ग्रांट डिब्बे के गलियारे में चले गए थे। ये आखिरी बार था जब उनको देखा गया था। वो ये शिकायत करते हुए सुने गए थे कि डिब्बे के केबिन में बहुत गर्मी लग रही है। उसके बाद साइमन ग्रांट को फिर नहीं देखा गया। रग्बी स्टेशन पहुंचने पर पता चला कि डिब्बे का एक दरवाज़ा खुला हुआ था। कुछ मील पहले साइमन ग्रांट का हैट और कोट पटरी के पास पड़े मिले थे, जिससे कुछ भयानक घटना होने का अंदाज़ा लग रहा था। लेकिन पूरे रास्ते की बारीकी से जांच करने के बाद भी कहीं भी किसी भारी बदन के आदमी के गिरने का कोई निशान नजर नहीं आया, ना ही किसी की लाश वहां मिली। उनके कोट की जेब से कॉवेंट्री से रग्बी तक की फर्स्ट क्लास की टिकट मिली। अगर साइमन ग्रांट ने रग्बी स्टेशन पर उतरकर बिना टिकट जाना चाहा होगा तो वो संभव नहीं था। अब चलती ट्रेन के बीच में वो कहाँ उतर गए, ये बात सभी को हैरानी में डाले हुए थी। ये टिकट ही उनकी रग्बी स्टेशन के गेट से बाहर निकलने की गारंटी थी। स्टेशन के गेट पर जो टीटी तैनात था, उसने भी उनके हुलिये जैसे किसी आदमी को देखने से इनकार किया। उसने ये भी कहा कि कोई भी व्यक्ति वहां बिना टिकट नहीं आया था। इसके अलावा गेट के ठीक बाहर लॉर्ड बडलथ्रॉप का ड्राइवर भी मौजूद था। साइमन ग्रांट के ना मिलने पर ड्राइवर और उसके साथ आए एक दूसरे आदमी ने पूरा स्टेशन छान मारा था। दोनों साइमन ग्रांट को अच्छी तरह पहचानते थे, लेकिन वो उनको कहीं नजर नहीं आए थे। अब इतने अजीबोगरीब तरीके से साइमन का गायब होना सबको हैरानी में डाल रहा था। अब सिर्फ दो ही संभावनाएं बची थीं। बर्मिंघम लंदन एक्सप्रेस रग्बी दस बजकर चौबीस मिनट पर पहुंचकर दस अट्ठाईस पर वहां से छूट जाती थी। दूसरी तरफ से दस इक्कीस पर आयरिश मेल आती थी। वो इस स्टेशन से दस बज के पच्चीस मिनट पर आगे की यात्रा के लिए निकल जाती थी। अगर दोनों ट्रेनें सही समय पर पहुंची और चली हों तो यही संभावना लग रही थी कि साइमन ग्रांट प्लेटफॉर्म पर इस तरफ ना उतरकर दूसरी तरफ उतर गए हों और वहां खड़ी आयरिश मेल में बैठ गए हों। ऐसा ही होने के आसार ज़्यादा लग रहे थे, क्योंकि साइमन ग्रांट की लाश पटरी के आसपास कहीं नहीं मिली थी। हालांकि सबसे हैरत अंगेज बात यह भी थी कि उन्होंने ऐसा किया क्यों होगा। लेकिन अगर उन्होंने ऐसा किया होगा तो वो दो बज के पच्चीस मिनट पर रात को हॉलीहेड स्टेशन पहुंच गए होंगे। उस समय वहां से डबलिन के लिए स्टीमर छूट रहे होते हैं, जिसे पकड़कर वो सुबह छः पच्चीस पर डबलिन पहुंच गए होंगे। लेकिन अगर उन्होंने ऐसा किया तो क्यों किया? क्या वो किसी मुसीबत में घिर गए थे जो उनको ऐसे अपना देश छोड़कर भागना पड़ा? इन सारे सवालों का किसी के पास कोई जवाब नहीं था। अब तक की जांच से इंस्पेक्टर पीकॉक ये नतीजा निकाल चुका था कि साइमन ग्रांट की हत्या नहीं हुई है, ना ही वो किसी एक्सीडेंट का शिकार हुए हैं।
उनका मानना था कि मिस्टर ग्रांट प्लेटफॉर्म के दूसरी तरफ खड़ी आयरिश मेल पर सवार होकर कहीं और चले गए। उसने रेलवे ऑफिस से ये चेक कर लिया था कि दोनों तरफ की ट्रेनें एकदम सही टाइम पर प्लेटफॉर्म पर पहुंची थीं। अब एक संभावना ये भी थी कि साइमन ग्रांट लंदन ना चले गए हों किसी दूसरे डिब्बे में बैठकर और वहां छुप गए हों। हो सकता है रग्बी स्टेशन पर वो उतरे हों और आगे पीछे के डिब्बे में चढ़ गए हों। अपने को आसानी से पहचानने न देने के लिए उन्होंने अपना हैट और कोट पहले ही फेंक दिया होगा और उनको लेने आए व्यक्ति बिना कोट और हैट के ग्रांट की कल्पना भी नहीं कर सकते थे। इसलिए अगर वो उन दोनों चीज़ों के बिना उनके सामने से गुजरे भी होंगे तो उन दोनों ने कोई गौर नहीं किया होगा। इंस्पेक्टर पीकॉक ने इस बारे में किसी के पास कोई जानकारी हो या कोई सुझाव हो तो उसे पुलिस विभाग को लिख भेजने की अपील करते हुए अखबारों में विज्ञापन छपवा दिए। इसके जवाब में मोंटैग एग ने पुलिस को एक पत्र लिखा। उसमें उसने लिखा था कि वो भी उस दिन उसी ट्रेन से यात्रा कर रहे थे। अपने बारे में उन्होंने ये भी लिख दिया था कि वो ज़्यादातर यात्रा करते रहते हैं, इसलिए अगले कुछ दिनों तक वो जिस जिस होटल में ठहरेंगे उसकी लिस्ट भी उन्होंने लिख दी थी। और इसीलिए जब एक दिन ओल्ड हैम के कैट एंड फिडल होटल के कमरे में पुलिस ने दस्तक दी तो उन्हें बिल्कुल भी ताज्जुब नहीं हुआ। इंस्पेक्टर पीकॉक और उसकी टीम के कुछ सदस्य उनके सामने हाजिर थे। मोंटैग ने कहा कि उनको पुलिस वालों के आने से काफ़ी खुशी हुई है और वो जो कुछ जानते हैं वो सब पुलिस को बताएंगे। पीकॉक उस दिन की ट्रेन यात्रा के बारे में सब कुछ जानना चाहता था, छोटी से छोटी बात भी। एग ने उसे बताना शुरू किया, मैंने उस दिन तीसरी श्रेणी के डिब्बे में यात्रा की थी। मेरी हमेशा से आदत है कि मैं टाइम से पहले स्टेशन पहुंच जाता हूँ। उस दिन भी मैं टाइम से कुछ पहले ही स्टेशन पर पहुंच गया था। ये मैंने अच्छा ही किया क्योंकि उस दिन काफ़ी भीड़ थी। ट्रेन समय पर आ गई थी और जल्दी पहुंचने के कारण मुझे सीट मिलने में सुविधा रही, जिससे मेरी यात्रा आराम से कट गई। इस पर पीकॉक ने जवाब दिया, हाँ हाँ, हम जानते हैं कि उस दिन ट्रेन में काफ़ी भीड़ थी। हमने उस दिन सफ़र कर चुके काफ़ी लोगों से पूछताछ की है। एग ने सवाल किया, क्या आप लोग शाम के इस वक्त मेरे साथ कुछ पीना पसंद करेंगे? साथ ही उसने ये भी पूछा कि उन लोगों से बातचीत में पुलिस को क्या कुछ पता चला। इंस्पेक्टर पीकॉक ने ड्रिंक्स के लिए शुक्रिया कहा और बताया कि उस बातचीत में कुछ खास पता नहीं चल सका। एग ने कमरे में लगी घंटी बजाकर वेटर को विस्की और सोडा लाने का ऑर्डर दिया। वेटर जब ऑर्डर सर्व कर गया तो विस्की की चुस्की लेते हुए एग ने कहना शुरू किया, वो डिब्बा हर तरह के लोगों से भरा हुआ था। सभी तरह के लोग वहां मौजूद थे। मैं खिड़की की बगल वाली सीट पर बैठा था। मेरे बगल में लाल रंग का गंजा मजबूत बदन वाला एक आदमी बैठा था। उसने चेक का कोट पहना हुआ था। वो बर्मिंघम से आ रहा था।
उसके आगे एक लंबा सा युवक था। उसका चेहरा मुहासों से भरा हुआ था। वो चढ़ते वक्त मेरे पैर को भी कुचल गया था। कहीं पर क्लर्क था वो। कोने की सीट पर एक नौसैनिक था। वो अपने सामने बैठे आदमी से सारे रास्ते बात करता रहा था। उसके आगे एक और आदमी बैठा था, जो कोई घटिया तंबाकू वाली पाइप लगाकर पीता रहा था। उसकी बदबू पूरे डिब्बे में भरी हुई थी। मैं क्योंकि खिड़की के बगल में बैठा था, इसलिए काफ़ी हद तक उस बदबू से बचा रहा। इसके अलावा भी काफ़ी लोग थे, जिनके बारे में मैं ज़्यादा कुछ नहीं बता सकता, क्योंकि मैंने उन पर गौर नहीं किया था। हाँ, जो आदमी घटिया तंबाकू पी रहा था, वो व्यापारी जैसा लग रहा था, लेकिन उसकी शक्ल भी मैंने ठीक से नहीं देखी, क्योंकि वो ज़्यादातर टाइम अखबार ही पढ़ रहा था। और हाँ, एक अधेड़ आदमी की भी मुझे याद है। वो इसलिए कि वो देखने में शरीफ सा लग रहा था, लेकिन उसके बाल काफ़ी बढ़े हुए थे। उसकी शक्ल इसलिए मुझे याद है कि उसको देखकर बार बार मेरे मन में यही ख्याल आ रहा था कि इसको अब अपने बाल कटवा ही लेने चाहिए। मेरे ठीक सामने एक सज्जन बैठे थे। उनकी लंबी भूरी दाढ़ी थी। उन्होंने एक बड़ा सा फेल्ट हैट लगा रखा था। वो बर्मिंघम से ही चढ़े थे और वो जो बड़े बाल वाले व्यक्ति थे, वो भी बर्मिंघम से ही चढ़े थे। बाकी दो मेरे बाद ट्रेन के डिब्बे में आए थे। अपनी डायरी पलटते हुए और मुस्कुराते हुए इंस्पेक्टर पीकॉक ने कहा, आप तो सचमुच कमाल के गवाह हैं। आपने इतने दिनों बाद बयान दिया है, लेकिन आपसे पहले उसी डिब्बे के सात यात्रियों ने जो बयान दिए, उनकी तुलना में आपका बयान काफ़ी ज़्यादा स्पष्ट है। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि आपका ही बयान सबसे ज़्यादा सही है, लेकिन फिर भी ये काफ़ी सटीक वर्णन है। क्या आपको लोगों के चेहरे पढ़ने का शौक है? एग ने जवाब दिया, ये मेरे पेशे का एक हिस्सा है। पीकॉक ने उसे बताया, जो लंबे बालों वाले सज्जन थे, वो लंदन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, एम्बलफुट। उन्होंने आपके बारे में बताया था कि आप एक संभ्रांत नवयुवक हैं। जो सज्जन विदेशी से लग रहे थे, वो वाकई विदेशी ही हैं। उनका नाम है डॉक्टर स्लीकर। वो जर्मनी के हैं और यहाँ लंदन यूनिवर्सिटी में विजिटिंग प्रोफेसर हैं। मुहासों वाला जो व्यक्ति आपने बताया, वो मॉरिसन कंपनी में क्लर्क है और बाकी लोग भी करीब करीब वही निकले हैं जो आपका अंदाज़ा था। हमने लंदन पहुँचने के बाद की उन लोगों की सबकी गतिविधियों को भी चेक किया था। उनमें से कोई भी रग्बी स्टेशन पर नहीं उतरा। अब आप बताइए, क्या उनमें से कोई रग्बी पर उतरा था? एग ने जवाब दिया, जी नहीं। पीकॉक ने कहा, क्या आपने किसी आदमी को लगातार डिब्बे के कॉरिडोर में तो नहीं देखा? या कोई आदमी लगातार खिड़की की तरफ ही मुंह किए रहा हो? एग ने कुछ सोचते हुए कहा, जो दाढ़ी वाला आदमी था वो बार बार कॉरिडोर में जा रहा था। अब मुझे ध्यान आ रहा है कि वो बड़ा ही बेचैन सा लग रहा था। मेरे ख्याल से उसकी तबीयत खराब थी, लेकिन वो ज़्यादा देर कॉरिडोर में भी नहीं रुकता था। हाँ, अब मुझे याद आ रहा है, वो थोड़ा नर्वस भी था और अपने नाखून चबा रहा था और जर्मन भाषा में कुछ बड़बड़ा भी रहा था। उसका नाखून चबाना मुझे काफ़ी बुरा सा लग रहा था।
शायद उसकी ये आदत थी, इससे उसके अच्छे हाथ खराब जैसे दिख रहे थे। पीकॉक ने जवाब दिया, लेकिन ये तो बड़ी असाधारण सी बात बता रहे हैं आप, क्योंकि डॉक्टर स्कीलर के हाथ तो बड़े ही सुंदर हैं। मैंने कल ही तो उनसे बात की थी, और अगर उनको नाखून चबाने की आदत होती तो वो मेरे सामने भी ऐसा करते। अच्छा ये बताइए, आपने अपने सामने बैठे व्यक्ति के बारे में कोई खास बात नोट की थी? एग ने जवाब दिया, मेरे ख्याल से तो कोई खास बात नहीं थी, लेकिन एक मिनट रुकिए, वो आदमी बड़ी तेज़ी से सिगार पी रहा था। वो सिगार सुलगाता और गहरे कश मारता हुआ कॉरिडोर में जा रहा था। पीकॉक कुछ सोचते हुए टेबल को ठकठकाने लगा, फिर बोला, अब मुझे सब कुछ समझ में आ गया है। मुझे याद आ गया है कि मैं बुरी तरह चबाए गए नाखूनों वाले व्यक्ति से कब और कहाँ मिला था। ओ माय गॉड, लेकिन ये वो कैसे हो सकता है? एग उत्सुकता से उसकी सारी बातें सुन रहा था। पीकॉक ने उसे आगे बताया, वो साइमन ग्रांट का सेक्रेटरी था, मोटा सा गंजा आदमी। साइमन ने कहा था कि उसे फ्लू हो गया है और वो उसके साथ ट्रैवल नहीं कर रहा है। अब मैं कहता हूँ कि मुझे ये सारी कहानी समझ में आ गई है। ये दोहरे चरित्र का मामला है। दरअसल साइमन ग्रांट के गायब होने के बाद से हमने उसकी सारी कंपनियों के अकाउंट्स की जांच की है। वो और उसकी पत्नी दोनों ही काफ़ी संदिग्ध किस्म के हैं और पिछले तीन सालों में ये लोग काफ़ी रईस हो गए हैं। अब मुझे उस सेक्रेटरी को पकड़ना होगा। कल हम उससे स्कॉटलैंड यार्ड के हेडक्वार्टर में पूछताछ करेंगे। मुझे पूरी उम्मीद है कि हम इस मामले में छाई धुंध को साफ करने में कामयाब होंगे। और हाँ मिस्टर एग, कल शाम को आपको भी वहाँ पर हाजिर रहना है। वहाँ से निकलते ही पीकॉक ने स्कॉटलैंड यार्ड में संपर्क किया। वहाँ से उसने इंस्पेक्टर एडवर्ड को डॉक्टर स्कीलर के घर पर दो लोगों को तैनात करने को कहा ताकि वो कहीं ना जा सके। उसका घर विंबलडन में था। दो लोगों को उसने ग्रांट के सेक्रेटरी नॉर्मन रोज के घर पर लगा दिया। अगली सुबह पुलिस ने नॉर्मन को गिरफ्तार कर लिया था, जिसकी खबर उसी शाम को लंदन के शाम वाले अखबारों में छपी थी। दूसरी तरफ स्कीलर के घर पर तैनात सिपाहियों को हटाया नहीं गया था। उन्हें ये निर्देश दिया गया था कि अगर वो कहीं भी जाने की कोशिश करे तो उसे अरेस्ट कर लिया जाए। स्कॉटलैंड यार्ड में सिर्फ पाँच मिनट की ही पूछताछ में नॉर्मन ने सारा सच उगल दिया। उसने बताया कि डॉक्टर स्कीलर और कोई नहीं बल्कि साइमन ग्रांट ही हैं। उसने ये भी बताया कि साइमन ग्रांट की ज़्यादातर संपत्ति उनकी कमाई हुई नहीं है, बल्कि वो उनको शादी में मिली थी। दरअसल लेडी मैकबेल से उन्होंने शादी उनकी संपत्ति के लालच में की थी, लेकिन वो शादी से पहले लेडी जेनिफर से प्रेम करते थे। एक तरह से ये उन दोनों की साजिश थी। उन दोनों ने ये संपत्ति लगभग अपने दूसरे नाम से कर ली थी और अब उनका इरादा यहाँ से जर्मनी या आयरलैंड जाकर बसने का था। ये संपत्ति अपने नाम करने के लिए उन्होंने एक गहरी चाल चली थी। बिजनेस के सिलसिले में उनको अक्सर आयरलैंड या जर्मनी जाना पड़ता था, इसलिए वो वहाँ की भाषाएं भी जानते थे।
एक दिन जर्मनी से डॉक्टर स्कीलर के भेष में साइमन साहब खुद उस वक्त अपने ही घर पहुँचे, जब वो अपनी पत्नी से ये कहकर गए थे कि वो बिज़नेस टूर पर जा रहे हैं। अपनी पत्नी से वो ये कहकर गए थे कि मेरे पीछे से जर्मनी से कोई डॉक्टर स्कीलर आएँगे तो उनका ख्याल रखना। अपने प्रभाव के चलते साइमन ग्रांट ने लंदन यूनिवर्सिटी में डॉक्टर स्कीलर को एक पार्ट टाइम नौकरी भी लगवा दी थी, जिसमें उनको हफ़्ते में एक बार क्लास लेनी पड़ती थी। और हफ़्ते में एक दिन साइमन से स्कीलर बनना साइमन के लिए कोई खास मुश्किल काम नहीं होता था। इसके आगे की कहानी इंस्पेक्टर पीकॉक ने सब लोगों को बताई। उसने कहा, ये शक मैकबेल से बातचीत में मुझे उस समय हुआ जब उसने ये बताया कि डॉक्टर स्कीलर तीन साल से उसी दिन आते हैं जब साइमन टूर पर गया होता है। फिर मैंने साइमन के अकाउंट्स की जांच की तो पता चला कि लगभग सारी रकम स्कीलर और जेनिफर के नाम पर ट्रांसफ़र की गई है। मैंने ये सोचा कि आखिर ये रकम स्कीलर के नाम ट्रांसफ़र होने के बाद साइमन कैसे, क्यों और कहाँ गायब हो गया। एग ने सवाल किया, लेकिन कल आप इस नतीजे पर कैसे पहुँचे इंस्पेक्टर कि साइमन और स्कीलर एक ही व्यक्ति हैं? वो चबाए हुए नाखूनों के कारण। आपने जो हुलिया मुझे बताया था मिस्टर एग, वो स्कीलर से मिलता जुलता था। तभी मुझे याद आया कि जब मिसेज मैकबेल ने अपने पति साइमन ग्रांट पर इस बात का दबाव डाला कि वो स्कीलर के आने पर हमेशा टूर पर ही क्यों रहते हैं, तब साइमन ने नॉर्मन को स्कीलर की वेशभूषा में बदल दिया। नॉर्मन पहले से ही पैसे के लालच में इस साजिश में शामिल था। अब इनका काम और भी आसान हो गया। एग ने सवाल किया, लेकिन ट्रेन से साइमन कहाँ गायब हो गया था? पीकॉक ने जवाब दिया, ये अपनी कहानी या यूँ कहिए अपने दोहरे रूप में से एक को ख़त्म करने का आखिरी स्टेप था। इसके बाद जैसे कि साइमन उर्फ़ स्कीलर की योजना थी, वो जर्मनी या हंगरी में जाकर बस जाते। लेकिन साइमन ट्रेन में स्कीलर कैसे बना? एग ने पूछा। पीकॉक ने जवाब दिया, साइमन स्कीलर नहीं बने, बल्कि वो साइमन ही थे। इस ट्रेन में थर्ड क्लास का एक ही डिब्बा है। उस डिब्बे में उनकी योजना के हिसाब से नॉर्मन रोज स्कीलर के रूप में बैठे हुए थे। साइमन ग्रांट जब अपने केबिन से गर्मी का बहाना बनाकर कॉरिडोर में गया तो उसी बहाने के तहत उसने अपना हैट और कोट उतार लिया, जिससे किसी का उसके ऊपर ध्यान नहीं गया। पहले से तय प्रोग्राम के अनुसार स्कीलर बना नॉर्मन भी ट्रेन के डिब्बों को जोड़ने वाले रास्ते से वहाँ पहुँच गया। साइमन ने अपना हैट और कोट उसे दे दिया, जिसको नॉर्मन ने अपने डिब्बे में लौटते वक्त पटरी पर फेंक दिया। अगर साइमन ग्रांट खुद अपना कोट और हैट फेंकता तो शायद किसी की नज़र उस पर पड़ जाती और वो कुछ शक करता या पूछता, जबकि साइमन उस वक्त किसी की नज़र में पड़ना नहीं चाहता था।
यही नहीं, नॉर्मन उर्फ स्कीलर ने भी उसे डिब्बों को जोड़ने वाले रास्ते से बाहर फेंका, जहां आमतौर पर कोई नहीं होता। रग्बी स्टेशन पर प्लेटफॉर्म की दूसरी तरफ खड़ी ट्रेन में साइमन ग्रांट चढ़ गया। हैट और कोट लेते टाइम नॉर्मन ने उनको एक बैग दिया था, जिसमें स्कीलर की वेशभूषा थी। साइमन ग्रांट ने अपना हुलिया बदला और फिर आयरलैंड पहुंच गया, जहां जेनिफर पहले से ही उसका इंतजार कर रही थी। हमें उसके भागने का अंदाज़ा था। यहाँ कथित स्कीलर के घर पर कोई भी नहीं है। वहां पर मौजूद सिपाही हमें ये सूचना पहले ही दे चुके हैं। इसके अलावा एक चीज़ और भी है। लंदन शहर में विदेशियों के आने पर एक सामान्य जांच की प्रक्रिया होती है। खास तौर से हाथों की जांच की जाती है। जब डॉक्टर स्कीलर के हाथों की जांच की गई तो वो बड़े ही सुंदर पाए गए। फिर हम उनके फिंगरप्रिंट भी लेते हैं। साइमन के गायब होने के बाद हमने उनके घर से उनके भी फिंगरप्रिंट उठाए थे और शक होने के बाद जब उनको मिलाया गया तो वो एक ही व्यक्ति के निकले। नॉर्मन रोज ने भी इस बात की पुष्टि कर दी। उसके बाद आयरलैंड से साइमन ग्रांट और जेनिफर को लाना हमारे लिए मुश्किल नहीं था। अपने लालच के कारण वो पूरी तरह से बर्बाद हो गए और इस तरह से साइमन ग्रांट के गायब होने का रहस्य अब रहस्य नहीं रहा। दोस्तों, अगर ये कहानी आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।